तो यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं कि मिश्रण में से उसके avyvo को अलग कैसे कर सकते हैं। जैसे हमने बार बार बात किया है, पानी और चीनी का विलयन बना सकते हैं, या तो पानी और चीनी को मिलाते हैं तो क्या बनता है, एक प्रकार का मिश्रण बना बनता है। बालू और सीमेंट को मिलाते हैं तो वो भी एक प्रकार का मिश्रण है। तो इस बालू और सीमेंट को, पानी और चीनी को अलग कैसे कर सकते हैं, उन्हीं मेथड में से कुछ मेथड्स के बारे में हमने बात किया है, कुछ मेथड्स के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो मेथड है हमारे पास वो है क्रोमैटोग्राफी। क्रोमेटोग्राफी का मतलब क्या होता है, देखो यहाँ पर क्रोमेटोग्राफी में जो क्रोमा शब्द है, ये जो क्रोमा शब्द है, क्रोमा, ठीक है, ये ग्रीक भाषा से निकल के आया है। कहां से आया? ग्रीक भाषा से, जिसका मतलब होता है रंग। क्या होता है मतलब? रंग। तो कहने का मतलब यह है, बेसिकली क्रोमेटोग्राफी का प्रयोग किया जाता है स्याही में से उसके रंगों को अलग करने के लिए। हमने कहा रंगों को अलग करने के लिए प्रयोग किया जाता है, मतलब हो सकता है स्याही में एक या एक से अधिक रंग मिले हो, उन रंगों को अलग करने के लिए हम लोग क्रोमेटोग्राफी प्रोसेस या प्रक्रिया का प्रयोग करते हैं। ठीक है, आज जो देखो ये पूरा पूरा प्रोसेस है क्या, कैसे समझ सकते हैं, बात करें तो बेसिकली यहां पर तुम्हारे पास कुछ डायग्राम दिख रहा है। इस डायग्राम में अगर हम बात करें तो सिंपली ये समझ लेते हैं कि ग्लास, ग्लास का है ये हमारे पास, शीशे का, शीशे का ग्लास है या शीशे का कोई भी बर्तन बोल सकते हैं। अब इसमें क्या है ना, एक फिल्टर पेपर लेना है। क्या लेना है? फिल्टर पेपर, ठीक है। और इसको इस प्रकार से कोई एक कुछ भी लो, पेन लो या कुछ लो, इसके सहायता से क्या करना है, फिक्स करना है। तुमको ये पता करना है कि स्याही में कौन-कौन से रंग है और कैसे पता कर सकते हैं या अलग कर सकते हैं। तो हमको क्या करना है, स्याही का एक बूंद यहाँ पर डालना है और ये जो पूरा बर्तन है यहाँ पर पानी भरा हुआ है, यहाँ तक ये पानी भरा है। जैसे ही पानी में इस, इस वाले फिल्टर पेपर को डालते हैं, फिक्स करते हैं, तो धीरे-धीरे करके क्या होगा कि अलग-अलग रंग जो है ऊपर की ओर बढ़ता हुआ तुमको दिखाई देगा। अब जो जल में ज्यादा घुलनशील है वो रंग उतनी ही तेजी के साथ ऊपर बढ़ेगा, जो कम घुलनशील है वो नीचे रहेगा। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस है क्रोमेटोग्राफी का। आई होप तुमको इजीली समझ में आया होगा।